हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ Mutton की एक और ज़बरदस्त mughlairecipes शेयर कर रही हूँ, जो कि अक्सर करके आपने रेस्टोरेंट में खाया होगा। ये बनाने में बहुत ही आसान है, घर के ही चीज़ों से मैंने इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाया है, जिसे आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे और खाने वाला तो उंगलियां चाटते रह जाएगा। तो चलिए देर ना करते हुए recipe को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे और लाइक भी कर दे, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर दे। तो चलिए recipe को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 750 ग्राम Mutton लिया है। इसको अच्छे से मैंने धोकर इसका जो एक्स्ट्रा पानी वगैरह था उसे निथार दिया है। अब हम सबसे पहले इसको मैरिनेट करते हैं। मैरिनेट करने से इसका जो टेस्ट है वो बढ़ जाता है। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से नमक। यहाँ पर मैं एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। आधी छोटी चम्मच हल्दी ऐड कर लेंगे। एक से डेढ़ चम्मच ऐड कर लेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर को मैंने गर्म करके पीस लिया था, उससे इसका जायका बहुत ही अच्छा आ जाता है। एक चम्मच ऐड कर लेंगे कुटा भुना ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला बिल्कुल भी होममेड है। उसके बाद 10 से 15 काली मिर्च को इस तरह से मैंने दरदरा पीस लिया है। ये बिल्कुल भी फ्रेश होना चाहिए, उसके बाद ही इसका जो जायका है बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग आता है। इसके बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 3 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। मेरे पास इस तरह से क्यूब्स है, आपके पास फ्रेश पिसा हुआ है तो भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हाथों की मदद से, ताकि जो मसाले हैं अच्छी तरीके से कोट हो जाए Mutton में। आप इसको आधे घंटे के लिए रख सकते हैं या फिर ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके रख रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब इसे हम रख देते हैं साइड में। चलते हैं आगे की प्रोसेस में। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें मैंने आधा कप तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 4 से 5 मीडियम साइज़ की रफली कट किए हुए प्याज। प्याज को भून लेना है, इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका हल्का सा कलर आ जाए गोल्डन और ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो हमें इसे निकाल लेना है।
तो प्याज
हमारे सॉफ्ट हो गए हैं और इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 10 से 12 हरी मिर्ची। ये बहुत ज़्यादा तीखी वाली नहीं है। और उसी के साथ मैंने ऐड कर दिया है 10 से 12 ही काजू। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे और देखिए ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं और अब हमें इन्हें निकाल लेंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो हम इसे पीस लेंगे। सेम ऑयल में ऐड कर लेंगे कुछ खड़े गरम मसाले। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 1 चम्मच ज़ीरा, 6 से 7 लौंग, 2 बड़ी इलायची, 6 छोटी इलायची और 2 तेज पत्ता ऐड किया है। 30 से 40 सेकेंड तक इसको फ्राई कर लेंगे जब तक इसका अरोमा तेल में आ जाए। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है मैरिनेटेड Mutton और Mutton को ऐड कर लेंगे।
इसे मिक्स कर लेना है, तेल में अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है सात से आठ मिनट के लिए, जब तक इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए इसका कलर अब चेंज हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा पानी, ताकि जो Mutton है वो अच्छी तरीके से कुक हो जाए। तो ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब मैं इसे शिफ्ट कर रही हूँ कुकर में। बस मैंने दिखाने के लिए आपको कढ़ाई में पूरा प्रोसेस दिखाया है। आप चाहे तो डायरेक्टली इसे कुकर में बना सकते हैं। तो इसे एक सीटी हाई पे और 20 मिनट हम इसे लो पर गला लेंगे। जब तक Mutton गलता है तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक मिक्सी जार ले लिया है, जो हमने मसाला भून कर रखा था उसे ऐड कर लेंगे और ये ठंडे हो गए। ठंडा होने के बाद ही इसे हमें पीसना है। साथ ही साथ ऐड कर देंगे आधा कप दही, ये बिल्कुल भी फ्रेश है। उसके बाद एक मुट्ठी यहाँ पर धनिया ऐड कर लेंगे और इसका एक महीन पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है और अब इसको रख लेते हैं हम साइड में। तो Mutton भी हमारा गल चुका है और मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है कढ़ाई में। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं Mutton हमारा गला या नहीं। तो ये देख सकते हैं Mutton बहुत ही अच्छी तरीके से गल चुका है। तो अब मैं डाल दूंगी मसाला जो हमने तैयार करके रखा था। तो इसमें सारा मसाला ऐड कर लेना है और मिक्सर में जो कुछ बचा है उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके भी अच्छी तरीके से ऐड कर लेना है और इसे सात से आठ मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से पका लेना, मिला लेना है सारे मसाले ऐड करके और इसका एक क्रीमी टेक्सचर आने तक इसको हम पका लेंगे। तो फ्लेम को मैंने अब हाई पे कर लिया है और इसका जो सालन है वो देखिए कम हो चुका है और ये एकदम क्रीमी फॉर्म में आ गया है। अब मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच इसमें कसूरी मेथी, तीन हरी मिर्ची स्लिट करके ऐड कर लिया है और इसे मिक्स करके दो मिनट के लिए हम और पका लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे बटर और 20 ग्राम बटर मैंने ऐड किया है, इसे भी मिक्स कर लेना है और एक मिनट के लिए हम सभी चीज़ों को और पका लेंगे। तो हमारी डिश रेडी है सर्व करने के लिए। उससे पहले हम डाल लेंगे एक मुट्ठी हरा धनिया और इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो स्लो आंच पे एक दो मिनट और पका लिया है मैंने। तो देखिए इसका जो रोगन है सरफेस पे आ गया है और ये तैयार है सर्व करने के लिए। तो हम इसे सर्व कर सकते हैं रोटी, नान, पराठा या फिर गरम-गरम राइस। बहुत ही अच्छी और डिलीशियस लगती है, लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो ये Recipe ज़रूर ट्राई करना। और आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब dalgosht की Recipe. तो ये मुंबई स्टाइल dalgosht है और जो कि बनने में बहुत ही टेस्टी और खाने में इसका जो टेस्ट है ज़ुबान से ज़्यादा दिमाग पे लगता है। तो इसे हम बना रहे हैं बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने तीन दालें ले ली है, जो कि है मूंग दाल पहली वाली, और उसके बाद ये है तुअर दाल, मसूर दाल, और यहाँ पर मैंने लिया है सात से आठ हरी मिर्ची। तो मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और ये जो दालों की क्वांटिटी है इक्वल होनी चाहिए। अगर आप पाव किलो मूंग दाल ले रहे हैं तो पाव किलो तुअर दाल आपको लेना है। तो इन्हें धोकर मैंने कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें जो हमने मिर्ची लिया था वो ऐड कर दिया है। आधी चम्मच यहाँ पर मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ और दो चम्मच नमक ऐड कर देंगे। दो से तीन चम्मच यहाँ पर मैंने तेल ऐड कर दिया है, इसे ढक्कन लगाकर गला लेना है।
तो यहाँ पर हम Mutton को भी गलने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने पौने दो किलो Mutton लिया है और इसके साथ मैंने फ़ैट भी लिया है। फ़ैट भी इसमें बहुत ही अच्छा जाता है और इसका जो टेस्ट है इसमें फिर बढ़ जाता है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और एक कुकर मैंने ले लिया है और सारा कुछ इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो कुकर का जो साइज़ है वो थोड़ा छोटा है तो आप बड़ा लीजिएगा। तो इसको मैंने ऐड कर दिया है और साथ ही साथ मैंने एक बड़ा प्याज स्लाइस करके ऐड कर दिया है। एक बड़ा चम्मच यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि मैंने बिल्कुल भी फ्रेश बनाया था। नमक यहाँ पर फिर से मैं दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। साथ में आधी चम्मच मैंने हल्दी डाल दिया है। तीन बड़ी इलायची, तीन से चार यहाँ पर मैंने बड़े टुकड़े दालचीनी के ऐड कर दिए हैं। बीस से पच्चीस यहाँ पर मैंने लौंग लिया है और इसको ऐड कर देंगे और उसके बाद हम ले लेंगे से बारह यहाँ पर मैं छोटी इलायची ऐड कर रही हूँ और उसके बाद ऐड कर लेंगे सात से आठ तेज पत्ता।
दस।
एक ग्लास यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। Mutton में से पानी छूटेगा और एक गिलास यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मैंने जैसे तैसे हाथों से मिक्स कर लिया है इसको और इसको अब कुकर का लिड लगाकर गला लेंगे। Mutton को बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, वरना जो दाल है और Mutton है मिक्स हो जाएगा, Mutton टूट जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने एक सीटी हाई पे और उसके बाद 10 से 12 मिनट के लिए ही गलाया है।
और अब यहाँ पर एक मसाला तैयार कर लेते हैं। इसमें मैंने तीन टमाटर, दो प्याज और नौ से दस हरी मिर्ची ली है। पहले भी हमने हरी मिर्ची आठ से दस ऐड की है, तो उस हिसाब से आप मेजरमेंट कर लेना। तो इसको हम ऐड कर लेंगे मिक्सर जार में। तीन से चार चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे। धनिया को पहले भून कर पीस लेंगे और उसके बाद ऐड कर लेंगे। यहाँ पर मैं तीन चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये कलर के लिए है, तो तीखी वाली नहीं है। फिर से यहाँ पर हम दो चम्मच नमक ऐड करेंगे। दो चम्मच यहाँ पर भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड कर रहे हैं। इन पाउडर मसाले को आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं मसाला भूनते वक्त। एक मुट्ठी यहाँ पर पुदीने की पत्तियाँ ऐड कर रही हूँ मैं और एक ही मुट्ठी यहाँ पर धनिए की पत्तियाँ ऐड करेंगे और उसके बाद एक बाउल हम ऐड करेंगे दही। दही बिल्कुल भी फ्रेश है, खट्टी वाली दही नहीं लेंगे हम।
और उसके बाद ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच हमने पहले भी ऐड किया है और एक चम्मच यहाँ पर ऐड कर लेंगे। ढक्कन लगाकर इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे, साइड में रख लेंगे। यहाँ पर मैंने चार छोटे वाले प्याज लिए हैं और मीडियम साइज़ के हैं, इन्हें कट कर लेंगे, बघार में इस्तेमाल करेंगे। तो इसे भी साइड में रख लेंगे। दालें हमारी गल चुकी है तो आप देख सकते हैं इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जितना पानी रिक्वायरमेंट है उसमें ऐड कर लेंगे पानी को और इसे भी हम साइड में रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बड़ा लौकी। तो आप देख सकते हैं ये लगभग वन केजी का होगा और वन केजी तक ही है। तो इनको हम बड़े-बड़े पीसेस में कट करके साइड में रख लेंगे।
और अब मैंने बघार के लिए तीन से चार बड़े चम्मच तेल ले लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम डाल देंगे बड़ी इलायची। तो यहाँ पर मैंने फिर से तीन बड़ी इलायची ऐड की है, लौंग ऐड किया है, जितना हमने पहले ऐड किया था उतना ही ऐड करेंगे। और उसके बाद दालचीनी, छोटी इलायची ऐड कर लेंगे और साथ ही साथ एक से दो चम्मच ज़ीरा ऐड कर लेंगे और उसके बाद ऐड कर लेंगे तेज पत्ता। तो जो हमने Mutton गलाने में यूज़ किया था मसाले, वही हमने बघार में ऐड किया है। तो मसालों को पका लेंगे, फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए और उसके बाद प्याज जो हमने चार कट करके रखे थे उसे ऐड कर लेंगे। प्याज को अच्छा भून लेंगे ब्राउन कलर आने तक। तो देखिए प्याज अच्छे से हमारे भून चुके हैं और अब इसमें हमें ऐड कर लेना है मसाला। जो हमने मसाला पीस के रखा हुआ था उसी मसाले को ऐड कर लेंगे। मसाले की बहुत ही अच्छे से भुनाई करनी है।
फ्लेम को मैंने मीडियम टू हाई पे रखा है। तो तीनों दालों की जो क्वांटिटी है उसमें से एक दाल मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है और दूसरी डेढ़ सौ ग्राम। तो इस तरह से मैंने तीनों डेढ़ सौ डेढ़ सौ ग्राम ही दालें ली है। मसाले को अब भूनते भूनते मुझे दस से बारह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं तेल वगैरह सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें Mutton ऐड कर लेंगे। जो हमने बॉईल करके रखा है Mutton, वो ऐड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं Mutton बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं हुआ है और इसमें जो हमने खड़े मसाले ऐड किए जितना पॉसिबल हो उसे निकाल लेंगे। Mutton को इसमें ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। अच्छा, इसमें है ना ये जो यखनी इसमें साथ में गई है, तो अगर पॉसिबल हो तो यखनी साथ में ना डालें। जब हम इसको लौकी को भी साथ में अच्छे से फ्राई कर लेंगे उसके बाद ही यखनी ऐड करिए। इसमें मेरे से गिर गया है, मतलब ऐड हो गया है।
और लौकी को भी यहीं पर मैंने ऐड कर लिया है और इसे ढक के छः से सात मिनट के लिए लौकी को गला लिया है। लौकी को गलने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो आप देख सकते हैं और ये लौकी गल चुकी है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले और ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, जो कि होममेड गरम मसाला है। और उसके बाद यहाँ पर मैं दो चम्मच नमक और ऐड कर रही हूँ और आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मिला लेंगे और इसी को पाँच से छः मिनट ऐसे ही मैंने खोलकर पका लिया था। और अब इसमें ऐड कर लेंगे दाल। अच्छा, दालों को है ना हमें पहले ऐड नहीं करना है या तीनों चीज़ें साथ में मिक्स नहीं करना है, वरना जो दालें हैं ना नीचे बैठने लगेगी और तला फिर जलने लगेगा, तो फिर लौकी है ना जल्दी गलेगा नहीं। तो इसलिए जो दालें हैं ना एकदम आखिर में ऐड करिएगा। तो दालों को भी मैंने ऐड कर लिया है और इसको है ना बॉईल आने देंगे और जैसे ही बॉईल आ जाएगा ना उसे हम ढककर पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। तो दालों को मैंने पाँच से छः मिनट के लिए पका लिया है और आप देख सकते हैं तो दालें वगैरह बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुकी है। और अब हम इसको लगाएंगे तड़का। तड़के के लिए मैंने तेल गर्म कर लिया है और इसमें ऐड कर दिया है पुदीना और लाल मिर्च पाउडर। मिक्स कर लेंगे और इसी में ऐड कर लेंगे। बस इसे मिक्स कर लेना है और इसको है ना और स्मोकी फ्लेवर और मज़ेदार फ्लेवर के लिए अब हम इसको लगा लेंगे स्मोक का धुआं। तो कोयले को मैंने जला लिया है, इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच घी ताकि जो धुआं है ज़्यादा बने और उसको एक ढक्कन से ढक देंगे। एक भारी बर्तन मैंने रख दिया था। तो देखिए 10 से 15 मिनट के बाद ये अच्छे से इसमें स्मोक आ गया है, फ्लेवर स्मोक का बन गया है। तो दाल हमारी बिल्कुल भी टेस्टी और मज़ेदार वाली रेडी है। आप इसे सर्व कर सकते हैं ज़ीरा राइस के साथ। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी लगती है। शादियों में अक्सर करके ये हमें ज़रूर खाने को मिलती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।
आज हम mutton curry की ऐसी सिंपल recipe बनाएंगे जिसे आप खाने के बाद बार-बार इसी recipe को ट्राई करेंगे। बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी, और इसे आप मेहमानों के सामने भी बनाकर रख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस recipe को। इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम Mutton ले लिया है। इसको अच्छी तरीके से धोकर इसको मैंने एक छन्नी में रख दिया था, जिससे इसका जो पानी है सारा कुछ निकल गया है। उसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ तीन चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट
और ये मेरे पास यहाँ पर क्यूब्स है, आप चाहे तो फ्रेश भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम ले लेंगे तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने इस तरह से लंबा लंबा कट कर लिया है और साथ ही थोड़े से करी पत्ता ले लिया है। तो करी पत्ता इसमें बिल्कुल भी ऑप्शनल है, लेकिन आप डालेंगे तो इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद इसमें हम कुछ पाउडर मसाले इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने दो चम्मच नमक ले लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच तक धनिया पाउडर और एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पर हल्दी पाउडर मैंने लिया है। कुछ खड़े गरम मसाले इस्तेमाल करेंगे ये बघार के लिए। तो एक बड़ी इलायची ली है मैंने, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक छोटा चम्मच ज़ीरा, चार यहाँ पर मैंने लौंग ले लिया है, तीन छोटी इलायची और एक छोटा टुकड़ा दगड़ फूल का लिया है। इसमें है ना Mutton का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो तेज पत्ता। वीडियो को फुल वॉच करना क्योंकि लास्ट में भी इसमें हमने बहुत सारे स्टेप फॉलो किए हैं। उसके बाद यहाँ पर दो टमाटर को मैंने इस तरह से प्यूरी बना लिया है। आप चाहे तो इसे बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। बाकी के मसाले हम बनाते वक्त दिखाएंगे। तो इसे हम रख देते हैं साइड में और चलते हैं गैस की तरफ। एक कढ़ाई को गर्म होने दिया है और उसके बाद इसमें डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद ये खड़े मसाले को हम इसमें डाल देंगे। इसको एक मिनट तक फ्राई करेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है तेल में आ जाए। जैसे ये फ्राई होते हैं हम प्याज और करी लीव से इसमें ऐड कर लेंगे। प्याज को हिला लेंगे और इसको फ्राई कर लेंगे। प्याज को ब्राउन होने देंगे। प्याज का जो ब्राउन कलर है उसको आने के बाद ही इसमें हम दूसरी चीज़ें ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं प्याज ब्राउन हो चुके हैं। इसको ब्राउन होने में मुझे दो से तीन मिनट लगे हैं। उसके बाद हम इसमें Mutton ऐड करेंगे और Mutton को इसमें ऐड करके इसके प्याज के साथ ही इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे। प्याज के साथ Mutton को भूनने से इसका एक अलग टेस्ट निकल के आता है। तो जैसे ही Mutton का कलर चेंज हो जाए तो इसमें हम पाउडर मसाले ऐड करेंगे जो हमने पाउडर मसाले लिए थे। तो नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर यहाँ पर मैंने ऐड कर लिया है और इसे ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे, दो से तीन मिनट इसे भून लेंगे ताकि जो मसाला है उसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए। तो इसे भूनते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो चुके हैं और अब हम इसमें ऐड कर लेंगे हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर मैं तीन चम्मच ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो फ्रेश भी बनाकर ऐड कर सकते हैं। इसे ऐड करने के बाद इसकी भुनाई करना है हमें दो से तीन मिनट और जब तक इसमें से एक अच्छी सी खुशबू ना आने शुरू हो जाए। तो अदरक लहसुन को भूनते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है, पूरे किचन में फैल गई है।
और अब हम।
और अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का प्यूरी। इसे मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक जो तेल है हमारा ऊज़ आउट नहीं हो जाता है। तो इसकी भुनाई करने में मुझे पाँच से छः मिनट लग गए हैं। तो ये देखिए टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं और इसका जो तेल है वो बिल्कुल भी सेपरेट हो गया है। तो अब इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ कुकर में।
क्योंकि Mutton को हमें गलाना है। उसके बाद इसमें हम ऐड कर लेंगे आधा लीटर पानी। इसमें Mutton अच्छी तरीके से गल जाएगा। उसके बाद इसको हम ढककर एक फ्लेम हाई पे और 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे।
वीडियो के लिए पहले मैंने कढ़ाई में बनाया ताकि सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छी तरीके से दिखाई दे। ये और इसके बाद हम कुकर का लिड लगा के इसे एक गला लेंगे। तो इसको मैंने दोबारा से ट्रांसफ़र कर दिया है 20 मिनट के बाद। तो सबसे पहले अब चेक कर लेंगे Mutton हमारा गला है या नहीं। तो इसको, इसके लिए मैंने एक छुरी ले लिया है और इसको देखिए Mutton बिल्कुल भी अच्छी तरीके से गल चुका है, ये छुरी अंदर तक जा रही है। तो अब हमारा जो ग्रेवी है थोड़ी सी पतली है तो हमें इसे थिक करना है। तो इसे थिक करेंगे, लेकिन उससे पहले डाल देंगे हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला बिल्कुल भी होममेड है और फ्रेश बनाएंगे तो इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। इसे मिक्स कर लेंगे और 10 से 12 मिनट के लिए पका लेंगे। तो 10 से 12 मिनट के बाद हमारी जो ग्रेवी थी एकदम थिक हो गई है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ चार से पाँच इस तरह की हरी मिर्ची बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट इसे मैंने पका लिया है और अब लास्टली मैं इसे गार्निश कर दूंगी हरे धनिए से। तो हमारी जो ग्रेवी है बिल्कुल भी थिक हो चुकी है
और ये सर्व करने के लिए रेडी है। तो देखा आपने, बिल्कुल भी घर की ही सारे सामान से हमने इस रेसिपी को तैयार किया है। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी कितनी डिलीशियस और टेस्टी बनी है। साथ में जो Mutton था वो भी देख सकते हैं, इसका जो कलर है कितना टेम्पटिंग और ज़बरदस्त आया है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं रोटी, चपाती
और गर्मा गर्म प्लेन राइस के साथ। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आप देख सकते हैं ये चिकन कितना जूसी, टेस्टी और टेम्पटिंग बना है। इसके हर एक बाइट में टेस्ट ही टेस्ट है। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ चिकन biryani की एक और ज़बरदस्त रेसिपी, जिसे आप रमज़ान में बहुत ही कम समय में बना सकते हैं, लेकिन इसकी प्रिपरेशन आपको पहले से करनी पड़ेगी। तो रमज़ान शुरू होने वाले हैं और उससे पहले हमने बहुत सारी तैयारियां करनी होती है, क्योंकि रमज़ान।
मुबारक में इबादत किया जाता है। Recipe देखने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगेगी तो फिर लाइक ज़रूर कर देना और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है और यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक किलो चिकन। biryani के लिए हमेशा बड़े पीसेस कटवाने चाहिए। चिकन को मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है और इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी था उससे निकाल दिया है। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर चार चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर ऐड कर लेंगे धनिया और पुदीना और मिर्ची की चटनी जो हमने स्टोर करके रखा था। अगर आपके पास नहीं है तो आप धनिया और पुदीना ऐसे भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद चार टमाटर को यहाँ पर मैंने फ्राई करके ऐड किया है। आप कच्चे भी ऐड कर सकते हैं। एक कटोरी दही ऐड कर लेंगे बिल्कुल फ्रेश। उसके बाद डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देना है। उसके बाद ऐड करना है एक बड़ा चम्मच ज़ीरा पाउडर। साथ ही साथ यहाँ पर तीन चम्मच ऐड कर लेंगे देगी मिर्च। तो ये कलर के लिए है, आप यहाँ पर फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी biryani का जो कलर है बहुत ही ज़बरदस्त आता है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर साथ ही साथ ऐड कर लेंगे एक चम्मच होममेड गरम मसाला पाउडर और उसके बाद ऐड करेंगे हम नमक टेस्ट के हिसाब से। तो यहाँ पर मैं दो से ढाई चम्मच ऐड कर रही हूँ।
और सब
सबसे आखिर में मैं ऐड कर रही हूँ दो चम्मच biryani मसाला। मैंने एवरेस्ट का ऐड किया है, आप दूसरी कोई भी ब्रांड का ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने छः से सात हरी मिर्ची ऐड की है, आप यहाँ पर पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेना है कि सारे मसाले चिकन में अच्छी तरीके से कोट हो जाए।
ताकि
फ्रेंड्स, सब मसाले एक ही होते हैं लेकिन सबके हाथ का टेस्ट अलग होता है, तो हाथ का टच ज़रूर दीजिए। तो इनको मैंने मिक्स कर लिया है और मैं प्याज डालना भूल गई थी।
तो
यहाँ पर लगभग चार से पाँच प्याज है जिन्हें मैंने फ्राई कर लिया तो, तो इन्हें मैं ऐड कर लूँगी। अच्छी तरीके से इन्हें मिक्स कर लेना है ताकि सारे मसाले और चिकन एक जान हो जाए। तो देखिए इन्हें मैंने मिक्स कर लिया है।
और अब
अब इन्हें आप मैरिनेट करके एक घंटा कम से कम रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा मैंने इन्हें इस तरह के बैग में पैक करके फाइव डेज़ के लिए रखा था। तो फाइव डेज़ के बाद यहाँ पर मैंने एक बर्तन रख दिया है और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। चिकन को मैंने निकाल के एक घंटे पहले रख दिया था, तो अब ये मेल्ट हो गए बर्फ़ से। तो अब इन्हें हम ऐड कर लेंगे तेल में। फ्लेम को अभी मैंने लो रखा है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके हमें लो फ्लेम पे पकाना है, इसका पानी छूटने तक। तो आप देख सकते हैं चिकन का मैरिनेशन कितनी अच्छी तरीके से हुआ है। ऐसे इसे हमें लो फ्लेम पे ही पकाना है चिकन का पानी छूटने तक।
तो
और ये इसी लो फ्लेम में ही बहुत ही अच्छी तरीके से चिकन गल जाएगा। तो ये देखिए पानी छोड़ दिया है चिकन, इसमें से कितना पानी रिलीज़ हो गया है। तो हमें इसे ड्राई कर लेना है पानी को। फ्लेम को हाई करके मैंने 10 मिनट के लिए और पका दिया है और इसका जो पानी है इसी में रिड्यूस हो जाएगा। साथ ही साथ दूसरे गैस पे मैंने चावल को पकने के लिए रख दिया है। तो मैंने बासमती राइस वन के जी लिया है, वन के जी चिकन पे। तो ये राइस अब 90 परसेंट कुक हो चुके हैं और चिकन का भी पानी ऑलमोस्ट सूख चुका है। तो आप देख सकते हैं चिकन चिकन की जो ग्रेवी थी एकदम गाढ़ी हो चुकी है और इस स्टेज पे हम चावलों को ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए चावल हमारे कितने खिले खिले और 90 परसेंट मैंने कुक किया है इसे और इसमें हम ऐड कर लेंगे। चावलों को मैंने एक छोटा चम्मच शाह ज़ीरा, लौंग, इलायची, दालचीनी और तेज पत्ता डालकर बॉईल कर लिया है। इसमें मैंने पुदीना भी ऐड किया है, साथ ही साथ नमक, लेमन और थोड़ा सा तेल ऐड कर लिया था। तो ये चावल हमारे इस वजह से बहुत ही खिले खिले बनेंगे। तो इसे मैंने स्प्रेड कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा है ना biryani स्पाइसेस डाल देंगे। आप यहाँ पर केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं, गुलाब जेल भी डाल सकते हैं। इससे biryani का फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। उसके बाद आप अपनी पसंद का कलर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर ऐड कर लिया है। biryani का सारा टेस्ट जो है मैरिनेशन के ऊपर टिका होता है, क्योंकि चिकन जितना जूसी और डिलीशियस लगेगा biryani हमारी उतनी ही अच्छी लगेगी। अब हम थोड़े से धनिया पत्ते से इसको डेकोरेट कर लेंगे। साथ ही साथ थोड़ा सा इसमें हम पुदीना डाल देंगे फ्लेवर के लिए। आप यहाँ पर ब्राउन प्याज भी ऐड कर सकते हैं।
और इसके बाद हम ऐड करेंगे घी। घी से इसका जो टेस्ट है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, तो घी ज़रूर ऐड करना। उसके बाद इसे है ना हम ढककर एक भारी बर्तन इस पर रख कर इसको 15 मिनट के लिए दम दे देंगे। और 15 मिनट के बाद मैंने इसको रेस्ट पे रखा था 15 मिनट। तो ये देखिए फ्रेंड्स, biryani हमारी तैयार है एकदम ज़बरदस्त और खिली खिली। तो हम इसे चेक करते हैं करेंगे।
और अब हम इसे सर्व तो फ्रेंड्स देखिए कितने खिले खिले चावल हमारे बने हैं और जो इसका चिकन है हर एक बाइट में जूसी और डिलीशियस बना है। तो है ना एकदम डिलीशियस और कमाल की रेसिपी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ख़ासकर रमज़ानों में। तो हमारे घरों की शान होती है biryani.
इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में अपने अच्छे अच्छे फीडबैक देना ना भूलिए। तो आज की मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।